नमस्कार and welcome you all to Study IQ। मैं हूं prashant dhawan। नाउ यहाँ पे आप लोग देख पाएंगे रिसेंटली भारत के Supreme Court ने यह कहा है कि दुनिया एक्सेप्ट कर रही है इंडिया की इकोनॉमिक पावर, दुनिया देख रही है कि इंडिया किस तरीके से इकोनॉमिकली एक रोबस्ट तरीके से आगे बढ़ रहा है। यहां पर आप देख पाओगे Supreme Court praises for Indian economy. Now ये बहुत कम देखने को मिलता है जब Supreme Court कहे कि पूरी दुनिया भारत को पहचान रही है, हमें तो गर्व करना चाहिए, मगर साथ ही साथ Supreme Court ने यह कहने के बाद फटकार भी लगाई है सेंटर और स्टेट गवर्नमेंट को। नाउ Supreme Court ने रिसेंटली ये क्यों कहा है, इशू यहाँ पर क्या है, बहुत ही एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है इंडिया के प्रेजेंट के लिए और फ्यूचर के लिए, डिस्कस करते हैं इसको in depth. Now Indian economy के बारे में अगर हम बात करें तो बिल्कुल बहुत ही ज्यादा तेज रफ्तार से हमारी ग्रोथ बढ़ रही है। रिसेंटली आरबीआई के गवर्नर शशिकांता दास साहब ने यह बात कंफर्म करी अपनी साइड से कि इनके हिसाब से जो डेटा सामने आ रहा है, इंडिया बिल्कुल आठ परसेंट या आठ परसेंट के आसपास अपनी जो टोटल ग्रोथ है इस पूरे फाइनेंशियल ईयर की, अभी जो फाइनेंशियल ईयर चल रहा है जो इकतीस मार्च को खत्म हो जाएगा, इस फाइनेंशियल ईयर में इंडिया हो सकता है कि आठ परसेंट के आसपास ग्रोथ दे दे, जो बहुत ही फिनोमिनल होगा, क्योंकि कई बड़े देश हैं, ह्यूज इकोनॉमीज हैं जो या तो संघर्ष कर रही हैं या फिर मंदी में जा चुकी है। फॉर एग्जाम्पल रिसेंटली हमने देखा कि यूके और जापान दोनों मंदी में जा चुके हैं। तो ऐसे टाइम में जब इंडिया इतनी हाई ग्रोथ रेट रजिस्टर कर रहा है तो पूरी दुनिया प्रशंसा करेगी। मगर यहाँ पे आपका क्वेश्चन आएगा कि Supreme Court में इंडिया की इकोनॉमी डिस्कस हो भी क्यों रही थी? वेल, इसका रीजन है केरला सरकार का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट केस। नाउ ये केस किस बारे में है ये समझते हैं। यहाँ पे आप देख पाएंगे मैप, ये है हमारा प्यारा भारत। नाउ इंडिया का देखो डेट टू जीडीपी रेशियो क्या है, इसके बारे में आपने काफी सुना होगा कि भारत की टोटल इकोनॉमी क्या है और कितना कर्ज हमने ओढ़ रखा है। नाउ एक तो होता है डेट केंद्र सरकार का, एक होता है डेट हमारी स्टेट्स का। जी हाँ, जो हमारी वेरियस स्टेट्स हैं, गुजरात, राजस्थान, पंजाब, कर्नाटका, ये सारी स्टेट्स केंद्र सरकार से उधार लेती हैं और स्टेट्स का भी एक अपना खुद का डेट टू जीडीपी रेशियो होता है। सबसे ज्यादा डेट टू जीडीपी रेशियो है अरुणाचल प्रदेश का तिरेपन परसेंट। और ये मैं आपको बता दूं, जितना डेट टू जीडीपी रेशियो ज्यादा है उतना मैं कहूंगा चिंताजनक है उस स्टेट के लिए। तो अरुणाचल प्रदेश का तिरेपन परसेंट है, आप देखोगे केरला का छत्तीस परसेंट के आसपास है। केरला का ना बहुत ज्यादा है ना बहुत ज्यादा कम है, बट आप कह सकते हैं मीडियम लेवल पर एग्जिस्ट करता है। तो अब यहाँ पे आप ये समझ गए कि जो स्टेट्स है हमारी, ये भी उधार लेती है केंद्र सरकार से। ना पिछले साल क्या हुआ था कि सरकार ने एक लिमिट लगा दी थी कि एक स्टेट कितना पैसा बोरो कर सकती है, क्योंकि सरकार ने भी कहा कि स्टेट्स का जो उधार है इंडिविजुअल लेवल पर ये लगातार बढ़ता जा रहा है, तो कहीं ना कहीं रोक लगाने की आवश्यकता है।
नाउ सरकार का जो ये निर्णय था ये केरला की सरकार को बिल्कुल पसंद नहीं आया। इन्होंने कहा कि देखिए हमारा जो बजट है, स्टेट का बजट, केरला का बजट, ये बिल्कुल खराब हो जाएगा अगर जितना पैसा हमको मिलना है उस पर एक लिमिट लग गई। तो इसी इशू को लेकर केरला की सरकार गई Supreme Court में और फिर Supreme Court में आज के समय सुनवाई हो रही है कि सेंट्रल गवर्नमेंट को क्या करना चाहिए। क्योंकि अगर आप सोच रहे हैं कि केंद्र सरकार को क्या मतलब कि जो स्टेट गवर्नमेंट्स है कितना पैसा उधार ले रही हैं, इससे क्या होगा। देखो इन दी एंड हम लोग एक सर्टन लिमिट तक ही रुपीस छाप सकते हैं। ऐसा नहीं है कि डॉलर्स की तरह बस आप छापते गए और आपकी करेंसी की वैल्यू गिरेगी नहीं। हमारे पास लिमिटेशंस हैं और सेंट्रल गवर्नमेंट ने यह कहा है कि जब स्टेट गवर्नमेंट्स भी अपना उधार लगातार बढ़ाती रहेंगी, अपनी जो जीडीपी है उसके हिसाब से डेट बहुत ज़्यादा ओढ़ लेंगी, तो उससे कंट्री की जो ओवरऑल रेटिंग है इस पर फर्क पड़ेगा। ये बहुत ही एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है रेटिंग्स का। आपने नाम सुना होगा स्टैंडर्ड एंड पुअर्स का, फिच का, मूडीज का। ये सभी प्रोवाइड करते हैं रेटिंग कि एक कंट्री को अगर कोई उधार देता है, मतलब कोई बड़ा इन्वेस्टर कल को कोई और कंट्री उधार देती है, तो वो उधार कितना स्टेबल है, कितना सेफ है, उसी के हिसाब से रेटिंग मिलती है triple A, triple A plus, triple B, triple C. तो इंडिया की जो रेटिंग है ना आज के समय, ये अफेक्ट हो सकती है अगर हमारी जो स्टेट्स हैं ये भी लगातार उधार उठाती गई, क्योंकि इससे कल को जो उधार दे रहा है इंडिया को इन्वेस्टर, वो सोचेगा कि यार इंडिया की जो स्टेट्स हैं ये तो केंद्र सरकार की भी नहीं सुनती, ये लगातार उधार उठा रही है, तो कल को एक स्टेट यहाँ पर इतना उधार ना उठा ले कि केंद्र सरकार भी उस डेट को संभाल ना पाए। तो ये था केंद्र सरकार का तर्क। मगर इन दी एंड हुआ क्या है, वैसे मैं आपको ये बता रहा हूं, केरला सरकार को एक बहुत ही बड़ा रिलीफ मिला है। Supreme Court ने अलाउ कर दिया कि केरला की सरकार उधार ले सकती है 13,608 करोड़ रुपए का इस फिस्कल ईयर में। इससे केरला काफी खुश है, इनको बहुत सारा पैसा मिल जाएगा जिससे जो इनका बजट है, जो भी इनकी स्कीम्स हैं, ये आगे बढ़ा पाएंगे। ना इसी दौरान ना Supreme Court ने एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात ये भी ऐड करी कि इंडिया की इकोनॉमी बहुत ही रोबस्ट तरीके से आगे बढ़ रही है। यहाँ पे आप देख पाएंगे Supreme Court praise for Indian economy says entire world recognising country as robust. ये बात Supreme Court के जज ने यहाँ पर कही कि जब Supreme Court के जज भी इंडिया के बाहर जाते हैं और कंट्रीज को विजिट करते हैं तो इनको भी ये फीलिंग आती है। और ये फीलिंग ऐसा नहीं है कि बस परसेप्शन की है कि बस आप एज्यूम कर रहे हैं कि हम इतना ग्रो कर रहे हैं, ये फीलिंग बेस्ड है फैक्ट्स पे, नंबर्स पे कि जेन्युइनली इंडिया की इकोनॉमी बहुत ही तेजी से आगे बढ़ रही है। और फिर Supreme Court ने यह कहा कि इसलिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि सेंटर और स्टेट मिलकर जो ये इशू है बोरोइंग का, इसको प्रॉपरली रिजॉल्व करे, क्योंकि देखो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि पूरा देश एक बॉडी की तरह फंक्शन करे। पूरी बॉडी में ऐसा नहीं होता कि टांग में दर्द हो रही है तो दिमाग कहे कि मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता इससे, टांग से मेरा कोई रिलेशन नहीं है। टांग में दर्द होती है, पूरी बॉडी फील करती है। तो इसी स्पिरिट के साथ हमें इस प्रॉब्लम को डील करना होगा। अगर केरला की सरकार कह रही है कि हमें प्रॉब्लम्स आ रही है आज के समय और हमें और पैसा चाहिए, तो इसमें सरकार को कोऑपरेट करना चाहिए स्टेट गवर्नमेंट के साथ। तो यहाँ पर देखिए Supreme Court ने क्लियरली एक बार सरकार को कह दी है कि इस मामले में सरकार को थोड़ा सा एक आप कह लीजिए मोर रिलैक्स्ड अप्रोच के साथ आगे बढ़ना होगा, क्योंकि स्टेट गवर्नमेंट्स एक बात खुल के कह सकती है कि जो टोटल कर्ज है ना उसमें से 60 परसेंट जो कर्ज है वो तो केंद्र सरकार का है, जो स्टेट्स का कर्ज है ये मुश्किल से 40 परसेंट के आसपास है। मगर इस आर्ग्यूमेंट में एक बहुत ही बड़ी प्रॉब्लम ये है कि कल को मान लीजिए स्टेट गवर्नमेंट जो है ये ऐसी कोई स्कीम लागू कर देती है कि अपने लोगों को हम फ्री में पैसा देंगे या फिर अपने लोगों को हम फ्री में एजुकेशन देंगे, फ्री जो सर्विसेज देने का कल्चर है, अगर ये ऐसा ही बढ़ता रहता है और साथ ही साथ स्टेट गवर्नमेंट्स इस खर्चे को पूरा करने के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट से उधार मांगेगी, तो मैं आपको ये बता दूं भारत का जो डेट टू जीडीपी रेशियो है ये डेंजरस लेवल्स तक पहुंच सकता है और इसके बारे में भी हमको कहीं ना कहीं सोचना होगा। तो जो ये पूरा इशू है ना ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इंडिया के प्रेजेंट के लिए और फ्यूचर के लिए भी, और इसका सोल्यूशन आप क्या निकालोगे इसको लेकर ऑफ कोर्स मेरे ख्याल से हमारे पूरे देश में काफ़ी सोच विचार होना चाहिए, क्योंकि हम ऑब्वियसली ये नहीं चाहेंगे कि फ्यूचर में हमारी जनरेशन्स एक बहुत बड़े डेट में फंस जाए। तो यहाँ पे आप लोग समझ गए होंगे कि Supreme Court के जो वर्ड्स है सुनने में तो बहुत अच्छा लगता है कि वाह Supreme Court भी अब ये बात कह रहा है कि दुनिया मान रही है इंडिया की इकोनॉमी को, बट इशू जो यहाँ पर डिस्कस हो रहा था ना ये एक ऐसा इशू है जो कल को इंडिया के लिए बहुत बड़े चैलेंजेस खड़े कर सकता है। और इस टॉपिक में इन द फ्यूचर कुछ और डेवलपमेंट्स होती हैं तो मैं आपके लिए बाद में अपडेटेड वीडियो ले आऊंगा। Right now this is the end of this video. Thank you for listening and as I always say, may the gods watch over you.